Hello student, today's topic is ER Diagram. What is ER Diagram? ER Diagram की फुलफो में आपकी Entity Relationship Diagram model. What is ER Diagram? ER Diagram stands for Entity Relationship Diagram, also known as ERD. It is a diagram that explains the relationship of entity set store in a database. आप picture के थुरू आप ER Diagram के थुरू आप अपना data store करते हो. database में. In other words, ER Diagram help to explain the logical structure of database. ER Diagram आप are created based on three basic concepts. Entities, Attribute and Relationship. Entity के होती है आपकी Entity as represent by means of rectangle. जो भी आपकी Entity होती हो आप rectangle के थुरू आप represent करते हो. Rectangle are named with entity set, they represent. An entity can replace person हो सकता है, कोई भी place का नेम हो सकता है, person का नेम हो सकता है, object, event और a concept. We store data in the database. जोसे आपका student है. Student के आपके first name student का last name student तो ये student जो नेम है वो आपका Entity होगा. Teacher, teacher के आप represent कर सकते हो, कोई project हो सकता है, ये आपका Entity होता है. जैसे एक pen, pen आपका क्या Entity है, pen कौन सा pen है, blue pen है, red pen है, pen है, कौन सा pen है आपका, वो आपका आगे बताऊंगी. वो आपके Attribute होता है. Attribute क्या होता है? Attribute are the properties of entities. ठीक है, जो भी आपके Entities की properties होगी, वो आपके Attribute होता है. Attribute are represent by means of ellipse. Every ellipse represents one attribute and it is directly connected to its entity rectangle. आपके Rectangle से Entity डिस्पले होती है, आप represent करते हो, और Attribute आप ellipse से करते हो. देखो, यह आपके Entity है, Student आपके Entity है, तो First Name Student का, दो सुरी नेम, First Name, Last Name आपके composite Entity होती है, यहाँ पर Name Student का, Birth Date Student का, Roll Number, तो यह सब इसकी property है, Student की, ठीक है, और यह सारे Attribute है, इसके, Student किसी का भी नेम हो सकते है, रहूल हुआ, पिरिया हुई, यह सब नेम है, Student की, Just for example, पिरिया, पिरिया का Name क्या है, पिरिया की डेटो पर्थ क्या है, पिरिया का रोल नमर क्या है, पिरिया कौन सी क्लास में पढ़ती है, प्रिया का वहम एड्रस किया है प्रिया का होनमय में सबांगर के मी मत वसक्राइब इन को जरा है कुछ सब द्रिए महल ress दिलेंब प्रवाई चेह जरा यह हैं यह सबीर यह आपकी कंपोजीत एंटर एंटर्टी वह आॉटेए दिवाइडिर इंदा ट्री लाइक स्टेशर एवी नौरिज देट कनेक्टिट टूइट इस एक्रिवूट एट इस कमपोजिट एक्रिवूट और विपर जैंप इलिप्स धार कनेक्टिट वीदा एलिप्स से आपके कनेक्ट वाथी जैसे नेम है यह एंटिटी आपकी ए यह एंटिटी का जो एटिवूट है जो प्रूपटी वो मती लेवर एक से दो हो सकती है जैसे आपका नीम तो यह कि होगा डेत और ब dependence भी एक के ओगा रोल नॉमर एक जो फोन नमर है आपके यह आपstore अपने मुंवेका भी लिक्तु होा सकता है अपनी पपापा का भी ल मंतिल लेवर है ठीक है यह डबल एलिप्स से आप रिपर्जेंट करते हो मंतिल लेवर ड्राइब के ओतर एटिविट आर्ड जो आपके किसी से लिया गया हो जैसे एज है एज आपनी स्टुडेंट से इसकी एज लिए ड्राइब करें तो यह आपकी डैसे इलिप्से डिनोट होते है पेपर में ही पुछा जाएगा आपकी जो मंतिल लेवल है वह आपके किसे डिनोट करते हो डबल एलिप्स से करते हो ड्राइब एटिटूट आप किसे रिपर्जेंट करते हो आप डैसिस से करते हो ठीक है यह पेपर में पुछा जाते है आपका यह डाइग्राम सिं एंटी रेटेंगल में क्या रिपर्जेंन और एंटी करती हो और विए श्टॉग एंटी सीम्ल रेटेंगल से रिपर्जेंन करती हो और जो विए anticipating起алась वे rom होंगे और एट्रिबूट आप इलिप्स से करते हो मंतिले एट्रिपूट आप डबल इलिप्स से करते हो रिलेशंशिप आप डाइमंड से करते हो भी रिलेशंशिप डबल डाइमंड से करते हो जैसे आपर रेटेंगम इस एंटेटी डाइग्राम सिंपल रिपर्जेंट गा it like attribute to entity type and entity type with other relationship type primary key attribute are under line double ellipse represent multi-level attribute second part me amad relationship like only one to one one to many many to many weak entity weak relationship which is above next me the next video